चाहे आईपीएल हो या फिर Ranji trophy, एक चीज हमेशा कांस्टेंट रहती है और वो है हर जगह Mumbai का डोमिनेशन। एक तरफ आईपीएल में Mumbai इंडियंस की team one of the most successful team है और 5 बार आईपीएल का टाइटल जीत चुकी है, तो दूसरी तरफ Ranji trophy में Mumbai की टीम ने अब Vidarbha को एक सौ उनहत्तर रनों से हराकर record forty second time Ranji trophy का टाइटल जीत लिया है। जी हाँ, Mumbai की टीम फिर भी एक बार को आईपीएल में तो मान सकते हैं कि Mumbai इंडियंस ने भी 5 टाइटल जीते हैं, सीएसके ने भी 5 टाइटल जीते हैं, लेकिन Ranji trophy में तो इस टीम का कोई मुकाबला ही नहीं है, क्योंकि एक तरफ Mumbai की टीम Ranji trophy में 42 टाइटल जीत चुकी है और उसके बाद जो सेकंड बेस्ट टीम है वो है कर्नाटक की, जिसने सिर्फ 8 टाइटल जीते हैं, और तीसरे नंबर पर इस लिस्ट में आती है दिल्ली की टीम जिसने 7 टाइटल जीते हैं। तो इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि Ranji trophy के इतिहास में कोई भी टीम Mumbai टीम के आसपास भी नहीं है। अब इस मैच की बात करें जो कि Vidarbha और Mumbai के बीच खेला गया, तो इस मैच में कई ऐसे मेमोरेबल मोमेंट्स हुए जिस वजह से यह फाइनल मैच हमेशा याद रखा जाएगा। सबसे पहले चलिए इस मैच की एक छोटी सी समरी की बात करते हैं। तो पहली इनिंग्स जब मैच की शुरुआत हुई तो दोनों टीमों के लिए अच्छी नहीं रही। सबसे पहले Mumbai की टीम फर्स्ट इनिंग्स में सिर्फ 224 रन पे ऑल आउट हो गई, जिसके बाद उम्मीद थी कि इस मुकाबले को Vidarbha जीतने के लिए वन ऑफ द फेवरेट्स बन चुकी है, क्योंकि बीसीसीआई का एक रूल है, जब भी Ranji trophy में कोई नॉकआउट मुकाबला ड्रॉ में खत्म होता है तो जीत उस टीम को दी जाती है जिसके पास फर्स्ट इनिंग्स की लीड होती है। और कुछ ऐसा ही हुआ क्योंकि Mumbai की टीम सिर्फ 224 पर ऑल आउट हो गई थी और उम्मीद थी कि जब Vidarbha की टीम फर्स्ट इनिंग्स के लिए आएगी तो बड़ी आसानी से एक लीड ले लेगी और अगर ये मैच ड्रॉ भी होता है तो Vidarbha की टीम अपना तीसरा Ranji trophy का टाइटल जीत जाएगी। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ क्योंकि फर्स्ट इनिंग्स में Mumbai के गेंदबाजों ने वापसी कराई और Vidarbha की टीम सिर्फ 105 रनों पर ऑल आउट हो गई। इसके बाद जब सेकंड इनिंग्स की बारी आई तो Mumbai की टीम एक अलग ही लय में नजर आई, क्योंकि इस टीम ने ना सिर्फ 418 रन बनाए लेकिन कई खिलाड़ियों ने यहां तक Mumbai को पहुंचाने में एक बड़ी भूमिका निभाई और सबसे बड़े स्टार थे मुशीर खान। जी हां, सिर्फ 19 साल के इस खिलाड़ी ने 136 रन बनाए और Ajinkya Rahane, श्रेयस अय्यर और शम्स मुलानी के साथ मिलकर कुछ ऐसी पार्टनरशिप बनाई जिससे यह मैच एक ऐसे मोड़ पर आ गया जहां से Mumbai को हराना बिल्कुल आसान नहीं था। Ajinkya Rahane जिन्होंने 73 रन बनाए, श्रेयस अय्यर जो सिर्फ 5 रन से अपने शतक से चूक गए और शम्स मुलानी जो कि 50 रन बनाकर इस मैच में नॉट आउट रहे। इसके सामने Vidarbha के सामने था एक पहाड़ जैसा लक्ष्य जिसे पार पाना बिल्कुल आसान नहीं था और यह बात जानते हुए कि पहली इनिंग्स में इस टीम ने सिर्फ 105 रन बनाए थे। इनिंग्स की शुरुआत हुई और लगभग 100 रनों के आसपास Vidarbha के 4 या 5 विकेट गिर चुके थे और सभी फैंस को उम्मीद थी कि बड़ी जल्दी ये मैच खत्म हो जाएगा और शायद पांचवें दिन तो ये मैच जाए भी ना। लेकिन उसके बाद अक्षय वाडकर और harshdubey ने एक ऐसी पार्टनरशिप बनाई जिसे फैंस लंबे समय तक याद रखेंगे। दोनों खिलाड़ियों ने मिलकर लगभग 130 रनों की पार्टनरशिप की और अपनी टीम के लिए ये इंश्योर किया कि मैच ना सिर्फ आखिरी दिन तक गया लेकिन एक समय के लिए तो Mumbai के खिलाड़ी भी डर में आ गए होंगे कि कहीं ये मैच हाथ से निकल ना जाए।
जी हां, जहां कप्तान अशोक वाडकर ने 102 रन बनाए, जबकि हर्ष दुबे ने 65 रनों की एक बहुत इंपॉर्टेंट पारी खेली। सिर्फ बल्लेबाजी से नहीं बल्कि हर्ष दुबे ने तो गेंदबाजी में भी कमाल किया और पांच विकेट चटकाए। और इस मैच में ये मेमोरेबल साझेदारी हर किसी की प्रोबेबली एक फेवरेट साझेदारी बन गई होगी। लेकिन इसके बावजूद जब अक्षय वाडकर आउट हुए, उसके बाद Vidarbha की टीम जैसे ताश के पत्तों की तरह बिखर गई और इवेंचुअली Vidarbha की टीम सेकंड इनिंग्स में तीन सौ अड़सठ रनों पर ऑल आउट हो गई। और इसी के साथ Mumbai ने एक बार फिर RanjiTrophy में इतिहास रचा और अपना फोर्टी सेकेंड टाइटल अपने नाम कर लिया। इसके बाद सोशल मीडिया पर सब जगह अब Mumbai को बधाइयां मिलनी शुरू हो चुकी हैं और इस टीम को याद दिलाया जा रहा है कि आपकी जो टीम है वो चाहे आईपीएल हो, चाहे RanjiTrophy हो या कोई भी स्टेज हो, Mumbai का डोमिनेशन हर जगह देखने को मिलता है। अब इस मैच में कुछ मेमोरेबल मोमेंट्स की बात करें तो सबसे पहले जो सबसे यादगार लम्हा आया वो आया सिर्फ उन्नीस साल के मुशीर खान के बैट से। यहाँ सरफराज खान के इस छोटे से भाई ने यह साबित कर दिया कि अपने बड़े भाई की तरह वो भी टीम इंडिया के लिए एक दिन जरूर खेलेंगे। मुशीर खान ने प्रेशर में आकर एक ऐसी पारी खेली जिसने Mumbai को ना सिर्फ इस गेम में बनाए रखा लेकिन इंश्योर किया कि Mumbai की टीम के पास इतना स्कोर था कि उसे डिफेंड किया जा सकता था। एक सौ छत्तीस रन उन्होंने बनाए और बड़े-बड़े खिलाड़ी श्रेयस अय्यर, Ajinkya Rahane के साथ मिलकर बड़ी-बड़ी पार्टनरशिप बनाई। इसके अलावा श्रेयस अय्यर और Ajinkya Rahane के लिए भी एक बहुत बड़ा मैच था क्योंकि दोनों आउट ऑफ फॉर्म चल रहे थे, काफी खबरों में बने हुए थे कि इन दोनों खिलाड़ियों का फॉर्म कुछ खास नहीं रहा है, लेकिन इस मैच में दोनों खिलाड़ियों ने बड़े स्टेज पर यह साबित किया कि क्यों बड़े मैचेस में आपको एक्सपीरियंस प्लेयर्स की जरूरत होती है। जी हां, जहां Ajinkya Rahane ने तिहत्तर रन बनाए और श्रेयस अय्यर पचानवे रनों की एक इंपॉर्टेंट पारी खेलकर आउट हुए। इसके बाद एक और यादगार लम्हा आया जब Vidarbha के कप्तान अक्षय वाडकर ने ना सिर्फ सेंचुरी बनाई लेकिन अपनी टीम के लिए वो सब कुछ किया जो कि जिताने के लिए वो कर सकते थे। इसके बाद सोशल मीडिया पर उनका सेलिब्रेशन भी काफी ज्यादा वायरल हुआ जब उन्होंने घुटनों पर बैठकर सभी फैंस को धन्यवाद कहा और अपनी पारी के बाद ये चीज याद दिलाई कि उनकी पारी कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। अक्षय वाडकर की वो पारी, हर्ष दुबे के साथ वो पार्टनरशिप, ये सभी चीजें आप हमेशा याद रखेंगे। और आखिर में जाते जाते एक ऐसा मोमेंट Ajinkya Rahane ने दिया जिसके बाद साबित हो गया क्यों इंडियन क्रिकेट के इतिहास के one of the most loved cricketer Ajinkya Rahane हैं। जी हाँ, इस मैच में Mumbai के one of the most senior cricketer Dhawal Kulkarni अपना आखिरी मैच खेल रहे थे और जब आखिर में Vidarbha के नौ विकेट गिर चुके थे तो Ajinkya Rahane ने वो गेंदबाजी का जिम्मा सौंपा धवल कुलकर्णी को और उनसे कहा कि जाइए आप अपने आखिरी मैच में अपना स्पेशल मोमेंट बनाइए। और धवल कुलकर्णी ने कुछ ऐसा ही किया, umeshyadav को आउट करके उन्होंने अपने टेस्ट क्रिकेट का या कहें डोमेस्टिक क्रिकेट का अंत एक हाई नोट पे किया। और इसके बाद जब उन्हें ये विकेट मिला तो वो काफी ज्यादा इमोशनल भी हो गए और सभी क्राउड ने उनका जमकर कॉन्फिडेंस बढ़ाया। और ये सभी ऐसे मोमेंट्स थे जिनकी वजह से Vidarbha और Mumbai के बीच ये खेला गया मुकाबला थोड़ा और स्पेशल हो गया। लेकिन आखिर में जाते जाते Mumbai का डोमिनेशन, चाहे आईपीएल हो, चाहे RanjiTrophy हो या दुनिया की कोई भी लीग हो, सब जगह Mumbai की टीम हमेशा परफॉर्म करती है और हमेशा ये बात साबित कर देती है कि क्यों इस टीम को हमेशा एक डोमिनेटिंग टीम माना जाता है। आईपीएल में पांच टाइटल्स और अब RanjiTrophy में बयालीस टाइटल्स। क्या इस टीम को आने वाले समय में कोई भी टीम मात दे पाएगी, चाहे RanjiTrophy में या फिर आईपीएल में भी? आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आई तो जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।